तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि डिरेलेर यहां से टोट चुका है तो पहले जो डिरेलेर था वो कुछ चीज टाइब का था इसमें हम आइलिंग नहीं कर पाते थे और काफी ज्यादा कचड़ा जमा हो जाता था तो अभी मैंने वेनम का डिरेलेर लगाया हुए है वेनम के डिरेलेर काफी मजबूत होता है और आप इसे प्रॉपरली ओयलिंग भी कर सकते हैं